बिसमिल्ला रहमारीम असलाम अलेकुम मैं हूं कैसर मलिक आप लों के साथ सर्वेंग इंजिनिंग डिजाइनिंग के प्रियर फार्म से आज मैं आपको पूरी लेयूट को बताऊंगा कि आपने मैनवल लेयूट कैसे करनी है विदाउट टोट सिटेशन विदाउट एनी बेहे हैं इसकी फुटिंगs होगय रहा है इसके हमने लेयूट करनी है पूरा यह प्लान है वेडाउट कोई प्लान है इसके अंदर रु और इसके एपस साथ़ को आपको सामने नदर आ रही यह इसको हमने लेयूट करेंगे इस फुटिंग का R hypothijn का कि नो एनि रेफरेस्स के साथ के हमार पास प्रजेक्ट का लोकेशन होएगी उसके जरीए हमने अपने ये फुटिंग्स औगहरा और सिक सारे इसके जो डैमिशन्स औगहरा वह हम लगाएंगे इसके अंदर तो इसको शुरू करते हैं तो सबसे पहले इदर मैं आपको पता दूँ क हमने उपर आप इदर आ जाते हैं तो ये देख सकता है कि मारपास इदर इख शकॉलम्स इसके और सीऑं हमेरे सेक्टेशन और ये आप आते हैं रहा है कि अधर मिंचे आ पाते हैं येमर्पास येकरिया कालम सीच्चु कालम और सीवाट दी कि डामेशन्स हो रहा रहा इदर दी गई है उसी दर प्लान के उपर हमारे पास कालम मारक जा है तो कालम हमारे मारक पाई है C1, C2, C3 टाइप के और साथ आप इसके देख रहे हैं कि इदर F1, F2 तो इदर आपको नदर आ रहा है तो यह F1 जो है यह हमारी Futting है F1 F2 यह मुफ्तिलिफ साइज की F3 हमार पास również Ftings कालम जदर होएगा इसके नीचे के Ftings होएंगी और Ftings के साथ उसके दर्मान में कालम निकलेगा तो यह मैं इदर layout कर तो आपको तो यह आप देखेंगे यह हमार पस किदर यह मैं layout करना है एदर और सारा करना दो यह ड्रैंग ओपर आप आते हैं तो आप यह देख रहे हैं कि नीचे जो थे हम आपस column थे ओपर जो हम आपस यह footing है यह फ़टिंग है इसी तरह है यह फटूब आपको प्लान होता है उसके अंदर इसी तरीके से कालम आपका तइप का कालम थे स्टार्ट हों आपकी एफ नंबर के टाप से शुरू हो रही होंगे तो यह मुझी ड्रैंस के ओपर मुझी डिचेंस दीगी होती है इसके बाद हम आ जाते है कि हमारा जो यह प्रजेक्ट एरिया यह आप यह देख सकते हैं यह हमार पास 58 feet है तो इसी तरीके इसकी लेंथ 58 feet है और इसकी जो विर्थ है ओ थाइडिफॉर feet है तो यह सबसे पहले हमने इसकी आउटर boundary लगाएंगे तो इस boundary के लिए हमने इसका center निकाल लेना इसकी x line इसी दर आपने इसका 58 हमार पास divided by हम 2 कर देंगे तो आप यह देख रहें 58 divided by 2 करेंगे तो यह मापस length आ जाएगे 29 feet तो यह 29 feet के उपर हमने इसकी x line लगा देनी है पहले और इसके बाद इसी तरीके से दुसरी side को पर भी यह divide हो जाएगा 29 feet के उपर और इसी तरीके से जो हमार पास इसकी length हैगी वह भी हम इसको divided by 2 करके दर लगा देंगे तो यह हम लगाएंगे तर यह मापस x की line आ जाएगी और उपर हमार पास इसकी width है 34 divided by इसको भी हमने 2 कर देना है और यह 17 feet इसकी इदर से y की line आ जाएगी तो यह सबसे पहले हमने अधर अपनी x और y line अपने plan के साफ से लगानी है x हमारे पास और y line हम लगाएंगे manual layout करेंगे और इसके बाद इन पूरी fittings जुजी आपको पास columns और fitting और इसकी boundary हो गया जो भी जा रही है उसकी layout हम manual करेंगा तो ब हैमर चुना डोरी और स्टील नेल्स और होने चाहिए और उसकी मिदस से हम इस site के ऊपर कोई भी site है उसको पर हम इसकी layout करेंगे manual तरीके से बगएर किसी reference के टोट स्टेशन के और थर्ड़ लाइट होगा रहे है तो यह आप देख रहे हैं पूरी site है यह हमार पास इतर available है कि यह हमार पास site हैगी इसकी length और width इतनी है length और width के साफ़ से आपने उसकी central line लगा लेनी है और दोसे एक x-line कोई किसी भी reference के उपर चूब कि मेरे पास यह एरिया थोड़ा सा खोला एगा इतर मेरे पास open choice हैगी कि मैं किसी जगह को पर भी इसकी layout कर दो तो लेकिन आपने जब layout करनी है तो आपने इसी से ख्यार रखना हैगा कि जो भी आपकी यह x-line लगाएंगे आपने project के अंदर लगाने जो demarkation दी गई होगी उसको आपने divided by two करके आपने इदर से land लगाने इदर land यह आपने डोरी रखके और इदर से land को आपने सीधा कर देना और इसको पर आपने चूने की एक land लगा देना यह जो आप लगाएंगे यह आपने अपना जो length आपको पास दीगी होगी आपका जो project area होगा उसको पर आपने divided by two करके लगाने है हमारे पास यह 58 feet था तो हमारे पास यह आप समय लेंगे 29 feet की land हम लगा रहे हैं बिल्कुल state land अपने project area के साथ से एक land आपने इदर इसी तरह उसका center निकाल लेना प्राट का और अधर सबसे पहले आपने इसकी एक land लगा देनी है यह हमार पास x की land आ जाएगी आपने इसी तरीके से उसको पर चूने की land लगा देनी है लगाने के बाद आपने इस land का आपने इदर से center mark करना है अ उदर से आपने जो उसके जितनी भी उसकी dimension बन रही होगी विर्थ बन रही होगी 17 feet में पास इदर 34 feet total विर्थ हैगी इदर मैंने 17 feet के उपर एक क्रास्ट बना देना है इदर से मैंने measurement का लेनी है आपने steel nail के इदर 34 feet थी तो आपने इसकी 17 feet के उपर आपने एक dimension लगा देन नहीं है इदर से तो इसी तरीके से आपने इदर इसको पर आ जाना है और दर एक लैन और इदर वर्टिकल लैन आपने लगा देने यह हमारा center हो जाएगा इसी तरीके से आपने start के उपर पीछे इदर आपने measurement tape रखी थी उदर भी आपने zero के उपर इसकी लैन लगा देने आपने measurement tape को open कर लेना है और last के उपर इसी तरीके से measurement कर लेनी है आपने थार्टिफोर फिट की जो के आपका बाद टोटल इसकी विर्ट से जा रही होगी तो इदर आपने इसी तरीके से इदर भी vertical लैन थार्टिफोर फिट के उपर लगा देने तो अभी आप यह देख र लेक्ट होएगा उसकी आपने एक horizontal lens center निकालके लगा लेनी है और उसके बाद उसके इदर से उसके center निकालने के बाद उसकी vertical lens को आपने लगा देना है तो अभी आप यह देख रहे हैं कि यह आपने इस lens को सेम तो सेम इसी तरीके से लगाना है कोई भी आपका project आएगा कि इसी भी तरीके से आपके पास उसकी alignment आपने लगानी है कोई reference नहीं है तो आपने उसका सबसे पहले center निकालने के बाद एक horizontal आपने land लगानी है और उसके बाद अपने project की zero और उसका center और उसका end point लगा देना है उसके बाद हमने इतर से उसके उपर y land लगानी है इसी land की म जैसे हम इसका दो किसम के method हमारे पास use होते है पहला तो पहला जो method है वह हमारे पास है आर्क वाला method हम आर्क के जरीए land लगाएंगे तो अभी हम देखेंगे आपने हमने तीन इदर points लगाए थे हमारे पास zero था 17 feet था और इसके बाद आगे 34 feet तो आपने zero वाले को उपर आ लगाना है इसका हमने आर्क लगानी है आर्क हमारे पास इदर 17 थाटी फोर फीट का मारे टोटल प्लाट के साइज है तो हम इसको कोश्च करेंगे यह हमारे पास उपर जाए 40 feet था कि या 35 feet से लेके 40 और 45 feet किसी भी distance के उपर आप एक आर्क लगा सकते है जितनी आप दूर इस आर्क को लगाएंगे उतरा हमारा रिजल्ट बेतर आएगा तो इदर से मैं 40 feet के उपर एक इदर से मैं इसका आर्क लगाऊंगा आपके सामने आप देखेंगे इदर से 40 feet के उपर आपने इदर से measurement आपने उसकी आर्क लगानी है थोड़ा सा आपने अपने प्लाट के उ जाना है और साथ आपने से इसका चूना लगाता जाना है जो मार्किंग आपको पास है पैंट भी आप लगा सकते हैं और इस इस तरीके से आपने इस से ख्यार रखना है कि आपको जो measurement tape है वह आपकी मकमल state रहे. tight रहे. आपका फिटा. आप उसके अंदर कोई किसी किसम का क चेक्षिया किसी की हैडल नहीं होनी चाहिए तो आपने इदर इसी तरीके से उसकी आर्क लगा देनी है उसके बाद आपने इदर से अपना जो आपका जिरो पॉइंट था आपने इसे मूव करा देना है थार्टीफ़ फिट की जो हमने निशान लगा था उसके उपर आपने एक wichtige का आपने zero रखना है अब इतर से मेच कर देना है और एक आपने इतर से इसका क्रास बना देना है तो आपने इतर से इसे के उपर हमने पहला आर्क लगाई थी तो दूसरी आर्क क्रास फोटीफ लगाएंगे वोग्रे से आप भी देख रहे हैं यह अदर पास इदर पर हम दुबारा हमने 34 को पर हमने जीरो पकड़ा था और दो से हमने स्कॉस लगा दी इसी अब इन दो पॉइंट्स को भी मिला के आप अपनी लैंड को इदसे स्टेट कर सकते हैं लेकिन आप बेतर हैगा कि आप इसकी लैंड को अपोजेट सैड को पर दूसी सैड को पर भी आप इसको लगा दें तो अब दो पॉइंट्स की मितर से हमने इसके उपर डोरी राख देनी है पहला जो हमने आर्क लगाया था उसके पीछे आप डोरी को स्टेट करा लेना है इसका अपने सेंटर निकाल लेना और दूसरा पॉइंट हमार पास वो सेंटर लैंड जो हमने नजर आएगा इन दोनों पॉइंट्स को अपने लिए सीधा कर देना है इसन दोनों पॉइंट्स को आपने यह वाली रखाना है और इसको पर चूने की एक लगा देनी है तो इन यह भी आप देख रहे हैं कि हमार पासक दो लांज आ गई है सबसे पहले number को पर हमने एक्स लाइन लगाई वो उसके इस super nineť की उसकी पर उसकी बिल्हकुल exact 90 के ऊपर हमने इदर से उसकी वाई की line को लगा दिया तो आपने इसी तरह इस method के जरीए आपने आर्क वाला method use करना है आप three four five method भी आप use कर सकते हैं लेकिन वह चुक्छ चोटा होता है तो इसलिए लंबी लेंग center line के उपर थोड़ा सा आपको उसके अदर problem आता है तो आपने आर्क वाला method यूज करना है आर्क वाला method को पर मैंने आपको पता दिया है यह आप कोई भी इदर से सबसे पहले आपने अपनी x और y land को इदर mark कर देना है उसके बाद यह सारे इसके उपर fittings है इसकी जो भी चीज़ है तभी आप यह देख सकते हैं कि इदर से हम three four five करेंगे तो यह हम आप fit का बना चाहिए तो आप इतर से इसको बिलकुल एक्जाक डिजर सेंटर लैंड को पर जिदर आपने चूना लगा लगा सकते हैं तो आप देख रहे हैं कि यह बिलकुल एक्जाक हमार पास five fit आया तो यह आपने three four और five fit के साब से भी आप इसके उपर लगा सकते हैं लेकि जो जैसे मैं paper को पर आपको sketch रहा गांगा बताता हूँ यह हमारी y line थी और यह हमारी x line है यह आप यह देख रहे हैं कि हमार पास यह x line है सबसे पहले हमने अपनी x line को ट्रा किया था उपर हमार पास y की line आई थी तो इधर से आप ड्राइंग के उपर आप देख रहे हैं क और यह हमारी x वाली line है इधर से हमार पास इसका distance लाएगा 29 feet इधर से हमार पास आप देख रहे हैं 29 feet था तो यह हमार पास 29 feet चारो सैड़े को उपर इसका distance लाग जाएगा तो यह हमारे plots के corner हमार पास आ जाएंगा तो आप यह देख रहे हैं बिल्कुल इसी तरीके से आपस उसका आपने half divided by two कर लेना है और two करने के बाद उनके चारो सैड़ों को पर आपने इस lines को आपने लगाना है तो यह आप यह देख रहे हैं कि इसी तरीके से हम आगे अभी layout करेंगे यह मैंने paper को पर आपको थोड़ा सा बना के बताए तो इसी तरीके से आपने इनकी dimensions को सारे points को आपने लगाना है और सी boundary को आपने बना देना है तो अब आपने इदर अपनी सबसे पहले हम अपनी vertical lens के उपर आ जाते हैं इदर हमारा offset है 17 feet का तो आपने 17 feet को इदर center के उपर रखना है और इदर से दोनों साड़ों के उपर अपनी measurement tape को आपने open कर लेना 34 feet हम measurement tape को अपनी open कर लेना है और open करने के बाद इदर आपने एक चूने की मिदल से इदर एक अपनी horizontal lens इदर लगा देना है तो अब यह आप देख रहे हैं कि आपने इसी तरीके से measurement tape को open कर लेना है मैंने इदर से पूरा open किया है आप 17 feet भी दोनों साड़ों को पर से लगा सकते अब आप इदर से डेख रहे हैं कि center के उपर इदर हमार पास 17 feet हमार पास इदर आ रहा है तो इदर से 17 feet आपने center के ऊपर रखना है और इदर दोनों साड़ों के उपर edges के ऊपर आपने से 34 feet जिदर हमार पास ऑ रहा है इदर आपने vertical लैंड उसी exits के उपर लगानी है yX के उ लगा देना तो यह हमार पास पहला पॉइंट आ जाएगा इसके बाद आपने इदर से मेजरमेंट को अपने फिते को मूव कराना है और दूसरी सैड को उपर आपने चला जाना है आप बिल्कुल एंड वाली सैड को पर चले जाए इदर से और आपने इसी तरीके से इसके फिट की वह आपने इदर दुबारा लगा देना है यह सेम तो सेम उसी तरह और उसी एकसस के उपर आपने इसी तरीके से मेजरमेंट आपने उपन कर लेना है और दूसरी सैड को पर आ जाना है और इदर से आपने इसकी मेजरमेंट को इदर से से सेंटर लैन उसका आपने सीधा करा देना है और सीधा कराने के बाद उसको पर आपने दिससे इसकी लैन को आपने लगाना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जडरूर कर दें और मेरी वीडियो को आप ला-इक ज़रूर कर दे तो आपने इसी तरीके से आप यह देख रहे हैं कि जिस तरह हमने पीछे इसको पर वर्किंग की थी बिल्कुल एग्जक्ट लैंड लगाया था तरह सेंटर लैंड के उपर तो आपने भी इसी तरीके से इदर दुस्री सेड को पर बिल्कुल आउटमोस्ट एंड के उपर आ जाना है उतर से आपने 17 17 फीट की इदर से आपने वर्टिकल लैंज वाई एकसस के इसाफ से आपने लगा देनी तो आप यह देख रहे हैं कि हमने दिस चारो कानर इसके लगा दी है इसके बाद जो हमार पास एकस की लैंज आ रही है जिसका डिस्स हमार पास 29 फीट था तो वह लैंज हमने अब से इसको लगा देनी इसी तरह आपने यह लगा देना है इसके बाद आपने मेजरमेंट को अपने आपने मूव करना और दुसी सेट को पर आपने चले जाना है बिलकुल एंड के ओपर सेंटर लैंड को पर आप लगाना चाहते हैं आप लगा दे तो बेतर ही है सेंटर लैं fit के उपर जो हमाँ पास उसकी outside की dimensions आ रही थी तो आपने लगा देना है इसके बाद इसी तरीके से आपने गुदर end के उपर आपने आ जाने तो इसी तरीके से working करते हैं आपने इसकी चारो साइड़ों के उपर यह measurement आपने लगानी है जो भी आपको पास इसका offset आ रहा था तो आपने यह जिस तरह आपने इसकी वाई access के साफ से 17 17 feet के उपर लगा था तो इसी तरीके से आपने इसकी access के उपर भी 29 29 के उपर आपने इसकी dimensions चारो साइड़ों के उपर आपने लगा देनी है तो यह आपके पास चारो कार्णर इधर बन जाएंगे सारे तो आपने तो यह आप जो भी buildings के layout बगएर कोई reference के बगएर coordinates के जो भी आपने करनी है वह आपने इसी तरह करनी है मैंने आपको बिल्कुल स्टार्ट से पता है गया कि आपने पहले नंबर को पर अपना सेंटर लगा लेना है सेंटर लेना के बाद आपने उसकी आर्स के साफ से आपने नैटी को पर points को mark कर देरा तो अबही आप देखने कि हमीने सारे points अपने ora अधर लगा दी है हमारे पास जो इसके चारो corners आ रहे है हमने x access के उपर भी और y access के उपर भी सारे हमने दिसको mark कर दी हैं साइट के उपर तो अब आप देखने हैं कि दो पॉइंट्स है हमारे यह पॉइंट्स आपस में अलाद हैं तो इन पॉइंट्स को भी हमने कर लेना कि आपकी लैंस बिल्कुल स्टेट होने जाए हैं उसके बाद इदर से आपने जो हमारी चूने की लैन आपने लगानी ही जिदर हमार पास एक्स एक्सस की लैन आ रही थी उधर तक यह आपने इदर से बनाने के बाद इसके क्रास्ट बना देने जिस तरह मैं देख रहा हूं उस चारे साड़ों को पर आपने डुरियां पूरी-पूरी रखानी है खोलने के बाद आपने इसके एक्स एक्सस और वाई एक्सस के तो थोड़ सी मैंने दर स्पीड तेस्ट किये कि थोड़ी वीडियो बहुत लेंथी हो जाती है तो आपने इदर से इसी तरीके से इसके उपर मेनत करनी है आपने इसको पर सारी लेंज नहीं लगानी है आपने सबसे पहले सके क्रास्ट बनाने के बाद हम इसका डैगनल चे आपने इसके क्रास्ट बना देने जिस तरह यह मैं बनाते जा रहा हूँ अदर आपके सामने तो आपने डोरी रखाना है इदर से और रखने के बाद इसके पूरे क्रास्ट बना देने के बाद इसको पर हमने इसका डैगनल चेक करना है इस पूरा ड्राइंग के साब से कि ह हमारी layout आगे चलेगी है अगर diagonal में तर हमारा फरक होएगा तो उसको हम इदे से उसको ठीक करेंगे और करने के बाद आगे चलाएंगे तो आप देख सकते हैं कि हमने इदर चारो क्रास इसके बना दी है दोरी रखाई है हमने फुल एक पॉइंट से लेके दूसरों पॉइंट इसको पर calculator आपने इदर से open कर लेना है जो हमारी विर्थ थी वो 34 फिट थी और जो लेंग थी हमारी वो 58 फिट है जिसको हमने diagonal एक्जाट निकलना है आपने जसे calculator को open करना है और shift pul आप निकलना है उसके बाद आपने इदर से उसकी विर्थ देनी 34 कामा लगाना है और 58 ले diagonal है दूसरी साइड को पर भी same to same यह हमाँ पर diagonal होएगा तो यह हमाँ पर diagonal आ रहा है 67.230 तो यह आपने इदर मैं अदर note कर दता हूँ आपने भी इसी तरीके से इदर से इसको note करना है और इदर लगा देना है दोनों साइडों को पर हमाँ पास same to same हमाँगा 67.23 तो यह 2.23 इसी फिट जो है गई हमारे तक हमारा थ्री इंच हो जाएगा इसको मैं भी इदर लिख देता हूं तो यह 67.67 फिट और थ्री इंच हमार पास इसका diagonal आ जाएगा उसके बाद आपने measurement टेप को open करना है और एक कारणर से लेके दुसरे कारणर तक आपने इसकी dimension चेक करनी है आप इतर देख रहे हैं तो आप देख रहे है 67.3 इंच आ रहा है 67 फिट और थ्री फिट आ रहा है बिलकुल exact हमारा आ रहा है एक साइड हमार पास बिलकु ठीक है आपने इसी तरीके से अपने measurement tape को move करना है और दूसरे opposite कारणर ताली साइड को पर आ जाना है और इसकी dimensions को आपने इदर से भी चेक कर लेना है आपने इसी तरीके से measurement move करानी है अपनी पीटों को और दूसरे कारणर को पर आ जाने है जो क्रास हमने इदर दोर्स की मज़ए से लगाए थे उदर भी आपने बिलकुल exact zero को पर आपने रखना है और इदर से आपने इसी तरीके से उसका measurement tape को आपने बिलकु टाइड रखना है और इसके अंदर आपके पास कोई जोल या किसी चेका कोपर measurement tape आपकी हैडल ना होए तो आपने इसी तरीके से इदर करना है और इदर इसको चेक कर लेना है इदर से तो आप यह देख रहे हैं कि अधर मैं आपको दिखाता हूं 67. fit औ हमार पास आ रहा है तो अभी हमने इसका डैगनल चेक कर लिया है यह ले आउट जो अपने इसके बनाएं यह बिलकुल है हमारा है इसके अधर हम मुकमल ले आउट अपने कर सकते हैं इसके सबसे पहले हम इसकी बॉंडरी बिनाएंगे उसके अंदर बाद हम इसकी गरा बहें कर सकते हैं तो यह चारो कार्णर जो हैं आपने इसके अधर से इसी तरीके से आपने इसको पिन उप कर लेगार और इसको आपने लगा देने एने यह जो ईसकी सारी अपने पॉाइट अपने महफूज लाजमी करने नै इसको आप sorry ने अप इसको व Only भी यूस कर सकते हैं जो भी आप आपने इन पॉइंट को महफूज कर लेना है तो अभी आप यह देख रहे हैं कि हमने बिल्कुल शुरू से इसकी लियाउट एक्स और य एक्स लगाई हैं लगाने के बाद हमने इसके सारे कार्णर्स पॉइंट अलदा अलदा डवाइट को लगाए अप आपने सारी इदर से लगा देनी हैं डौरी कीुम्दद से आपने इदर से डौरी बांध देनी है यह आपके सामने अधर वर्किंग करता जा रहा हूँ आप इदर से आप इसको पॉइंट टू-पॉइंट डौरी पकड़ सकते हैं मेरे पास तो मैंने इसी तरीके से इन मांट्स को पर फिर देनी है फिरने के बाद आपने इसको चेक कर लेना है एक दफ़ा के कहीं डोरी आपके हाइडल वगएरा तो नहीं है किसी के अंदर को प्राब्लम नहीं है तो उसके बाद आपने इदा से इसके उपर चूने की लैंड लगा देनी है जिए हमारी आउटर boundary सारी complete हो जाएगी डोरी की मिदस से अगर आपने चैनल को सबक्राय मेरे चैनल को आपने सब्स्क्राय जरूर कर देना है और मेरी वीडियो को आपने लाइक जरूर करना है तो यह आपने इस तरीके से दोरी लगा देनी है और दोरी लगाने के बाद इसकी आउटर सैड जो जितना भी आपका पास बिल्डिंग का आउटर फेस आ रहा है सारा यह हमारे पास एक वन सैड थार्टी फॉर फिट थी इसकी विर्थ और जो इसकी लेंद थे पड़ेगी अगर आपके डेगनल के अंदर फरक होता है तो आपका डेगनल के अंदर फरक नहीं होना चाहिए इसका मैंने आपको फार्मूला भी बताया है सिंपल फार्मूला में यह है कि आप दोनों सैड़े आपकी एक्स और वाई आप चेक करते हैं तो वह आपके है जो चीज़ है वह हम इसी तरीके से आप हमने कर देना है इधनी एक्स और वाई लैंस की विदर से जो हमने पहले लगाई है जिसको पर हमने इसके कार्नर के पॉइंट से लगा है तो अभी आप यह ड्राइंग देख रहे हैं यह हमार पास इदर सबसे पहला कार्नर हमार सारे इतर से कालक का अशाइज और वगारा है आप देख लेएंगर सेता है वो आंड़ यह उसकी विर्द है वह भी इसके लैंफिट ऌपने इस वह भी वंफिट और सिंच है तो आपने इदर से इस इसी तरीके साहं हैं हमने इस का पहला सेंटेम नकालना है और पार लगा द इदर side को उपर लगाते हैं तो यह आपने इसी तरीके से अपनी plan के साफ से जिदर जिदर आपके columns और जा रहे हैं जो fittings और जा रही हो जा रहे हैं तो अब हम इदर first corner को पर आ गए हैं तो इदर से आपने बिल्कुल exact इसका center lane ना है और इदर से आपने one fit six inch के उपर इदर से वही same to same size हमार पास जो one fit six inch था तो इसको पर आपने एदर एक land लगा देनी है यह मैं पास इदर kernel बन जाएगा इसके बाद आपने बिल्कुल दूसरी opposite side को पर end को पर आ जाना है इसको पर इसी तरी से क्यूंकि हमारा column के size इदर बराबर आ रहे हैं तो आपने दूसरी side को पर आ जाना है और इदर भी आपने वही same to same process इदर repeat करना है 1.6 inch को पर आपने excesses को पर land लगा देनी है vertical line बिल्कुल exact fit के साब से आपने इदर इसको पकड़ना है और इदर से आपने इसकी land को आपने इदर लगा देना इदर जेदर हमार पास इदर one fit और six inch आ रहा है तो आ land लगानी है जाने बाद इसके बाद इन लैंस को हम इदर से कठा continue करें तो आपने यह क्यूचू के हमारे पास इसके सारे corners के ओपर column आ रहे हैं सबस्ते पहले हमने corners के ओपर जितने column जा रहे हैं उसकी वही dimension सब के ओपर इदर लगा देनी है उसके बाद हमने डोरी पकड़ करने के बाद एक side से लिए कि दुशी side को पर इसकी x और y lens को हम लगाएंगे अगर आप इस तरह काम करेंगे तो आपकी गलती का गुंजाश बहुत काम होएगी center column के ओपर भी हम इसकी layout कर सकते हैं इदर से लेकिन उसके अंदर चूंकर doubtful चीज हो जाती है तो आपको मैं layout क concept पूरा बता रहा हो कि अगर आपने इस तरह के आपको पास चीज है तो आपने इसी तरह कालम लगा देने हैं लगाने के बार आप यह देखने के अदर से अपनी इदर से आपने first line के उपर और उदर से आपने second column की जो हमारी y access की line आ रही थी उसको पर आपने इस को पर डो access की line नजर आ रही है तो आपने सबसे पहले दिसे access की line अपने column के साफ से इदर लगा देनी है इदर इसी तरह से यह थोड़ा सा इसको बढ़ा देंगे दिसी तरह आपने दूसी तरह opposite side को पर चला जाना इसको पर डोई आपकी वही पड़ी होईगी और उदर से आपने इस इसी तरीके सी उस lens को आपने लगा देने यह कारणर वाले column से इसको पर आपने इसी तरह working करनी है तो आप इस तरह जो working करेंगे वह आपके पास गलती की जो गुंजाश होएगी वह बहुत काम होती है लेवर्स के अंदर इसके अंदर आपके पास same to same चीजन जाएंगी और लेनी है अपनी इदर से अपनी दो डोनुल लाइंज हैं जो हमने लगाई है एकसकी लाइन उसको उपर इदर से हमने डॉड़ी रखनी है दोनुह साइड़ों के उपर उफ़दर हमने लगा देने हैं कालम के size आपके चोटे हो या बड़े हो जो भी तरीका कार है यह आपक बहुत काम होती है और अगर थोड़ी सी गलती आ जाए तो उसके अंदर फिर उसको कवर करना बहुत मुश्कल हो जाता है तो जो लियाउट आप करेंगे लियाउट को आपने बहुत एतियाद के साथ और सली के साथ करना है इसमें आपको कोई जल्दबाजी के जरूत नहीं हो होता है एजिस सी आपके कालम्स आपकी फुटिंग आपकी हर चीज़ ने ऊपर जाना होता है तो यह चीज़ आप जितनी एकुरेट करेंगे उतना आपको बहुत इसमें आप उपर जाके अपने काम के अंदर फील करेंगे तो यह मैंने आपको त्रीका कार बता है कालम्स के ले आँट आपने इस तरीके से कर लेते हैं से अब है अशोист कने हुआ कि यह ऊंइड़ाइसे नियुक्त कि मिलाते जाएंगे तो यह मारे पास उसकी एक्ग्सेक्ट होई रहे जाएंगे तो जब आप इस start का, starting में आप काम करते हैं, यह तो मैंने बिल्कुल आपको exact method रिटाया, इसके अधर आपने अपने working space को add करना है, जितनी भी आपके working space होगारा आ अरए हैं आप रखना चाहते हैं, आपकी height के साफ से good rank के अंदर आपके पास इदर mention की गई होगी तो आपने इसी तरीके से कालम्स वगएरा की ले आउट कर ले लिए जो डैमेशन वगएरा आपका पास सारी है वो सारी के सारी आपकी इसी तरीके से वन साइट के ओपर आप करते जाएंगे तो आपका बिल्कुल एग्जैक्ट यह ले इदर से होता जाएगा सरा. तो म आपने उसकी ले अउट, आपने किसी भी बिल्डिंग एरिया, आपका पास कोई मकान है, कोई कंस्ट्रिक्शन हाऊस की करना चाहते हैं, कोई भी चीजे सबकी रर्किंग आपने इसी तरीके से करनी है, एक्स और वाई लेंद आपने लगानी है, लगाने के बाद आपने उ दूरी की मदस्स को लगाना है सिंगल कालम भी इदर लेट हो सकता है लेकिन सिंगल कालम के अंदर हमें थोड़ सी प्राबलम हाती है अब आप यह देख रहे हैं कि अधर हमार पास इदर यह फुटिंग आएगी है यह पास F1 के नाम से फुटिंग गया है यह सामने है तो इस का लेट वी में आपको पता दूँगा आप इसके फुटिंग की लेट को कैसे करेंगे तो अपने अपने प्लान को ओपन कर लेना है और इसके अंदर डैमेशन से आप देख रहे है कि इसके अंदर फिट्स के अंदर और इंचिस के अंदर डैमेशन से लिखी है जो इंचिस measurement करनी है fitting के centerline के पर तो आपने इद से सबसे पहले us की जो dimensions जो inches के अंदर है उसको आपने convert कर लेने foot के अंदर है उसके बाद convert करने के बाद आपने सारी footing को आपने इदसे count कर लेना आपके foot की rating होईगी है आपने just इदसे जो जो इस भी आपको पाद dimensions आ रही है सारी dimensions को आपने इदसे इंटर करते जाना है और उसकी टोटल डामेशन आपने उसकी सेंटर लाइन तक बना देनी है तो आपने इस सारी फिगर को काउंट कर लेना है तो यह काउंट करने के बाद जो हमापस नेक्स फुटिंग का जो सेंटर लाइन आ रहा है वो 20.075 फोट आ रहा है यह अधर से ले लेना है ताकि वह आपको पास काल्कुलेशन के इंदर प्राब्लम ना होता है तो इदर से आप यह देख रहे है कि तो जो महापर डिसस दिया गया यह फिटिंग 1 f1 है आपने इसका दर सेक्शन आपको पास नीचे दिया गया होगा आपने दिसका सेक्शन वाइन को पर आ तो आप यह देखने है तरसे हमार पास 5.6 feet हमार पास इदर है उसको बास 6 inch का हमार पास lean का cushion है lean है तो अभी हम lean को इदर करेंगे तो यह आपने सारा उसके अंदर कठा काल लेना तो हमार पास इदर 6 feet इसकी dimensions आ गई है इसकी इसकी center lines हो तो अभी आपने इदर आ जाना है इस footing के उपर और जो इसकी center lines के dimension बनेगी वो हमारी 3-3 feet की बनेगी X और Y axis को दर्मयान में इसी तरह चारो corner इसके 3-3 feet के बनेगे इदर हमारी aspect rank की footing के साफ से तो आप अपनी rank के साफ से देख लिए जाएगा जो भी dimensions आ रही है वो आपने इसी तरीके से इसकी calculate कर लेने हैं जो भी dimensions जो भी reference को आप यूज करना चाहेंगे तो आप corner से इसको लगा सकते हैं तो आपने इससे first corner से जिससे हमने dimensions दिली थी उदर से आपने इसका 20 feet और 075 तकरीबन एक इंच या साथ सूतर आप कह लें कि यह हमारा इदर से footing का center आ जाएगा जो हमारी यह आपने center लगा लेना है दोनों साइड़ों के ऊपर थोड़ी सी speed मैं इदर से तेज कर दी है तो आप यह सी तरीके से center लगाएंगे और इदर से आपको पास जो horizontal line जो हमारा एक साथ से जा रही थी उसको पर भी आपने इससे center लगा लेना है center लगाने के बार आपने इसक एक्स और वाई लाजमी लगानी है उसके बाद आपने इसके चारो कार्नर्स बनाने के बाद आपने उसका डैगनल चेक करना है और डैगनल चेक करने के बाद आपने उसकी layout को complete करने तो यह पूरा method में आपको सामने बता रहा हूँ इदर से मैंने थोड़ी से speed वीडियो के चेक जरूर करना है यह आप अपने जहन में बिठा लें आपने एक ही दफ़ा के उपर उसको नहीं करना आप जब इसको complete कर लेते हैं तो दो चार दफ़ा एक दो दफ़ा आपने उसकी x y dimension उसका डैगनल वगारा लाजमी चेक करना layout का यह एक बन्यादी जिज़ होता है क्य नहीं है इसी तरीका से आपने working space का आपने खास क्या रखना है अगर आपकी depth ज़्यादा आ रही है आप टाप के उपर कर रहे हैं तो आपने उसकी working space से बढ़ा देनी है उसकी height के साब से अगर हमार पास दो फोट है चार फोट है तो उसके एक डेड़ फोट तक का तो को इश्यू नहीं होता है उसके अदर तो आप दो चार एच दे सकते हैं जर्नली हो अगर आपके पास ज़्यादा की dimensions आपके हाइट ज़्यादा है आपका पास पांच फिट साथ फिट आठ फ है गया है इसके अंदर यह प्राब्लम हैगी तो आपने जो भी आपने एक्सिविशन करवानी है उसकी साफसे वर्किंग स्पेस को आपने एड़ करके करा रहा है तो आपने लेड़ करने के बाद आप इसका डियागनल चेक कर लेना है फार्मूला मैं पहले पता चुका हू घर आपका नहीं है तो अगर आपके दोनों साइड़ों की डामेंशन आपकी इतर से वी बराबर होने चाहिए अगर वो आपके बराबर आ रही है तो यह दमेंशन इदर से आपकी लेड़ ठीक है आप बेतर इतों यह है कि आप कर यह उपन करें शिफ्ट पी यॉ एल के जर रव्यान जो डिस सार होता है, भूपर वह चैक कर लेता है, अगर वो ब्राबर होता है, तो फोटम कुला है ऐक को ठाइक अमानने कृषिक मेरा थीक मैंगों होते हैं, यह क्लिक्लेट करने या 3, 4, 5. के जगी इसको क्रास चेक कर लें तो यह आप करेंगे तो यह इतना ही इजी काम हमारे पास हो जाएगा आपको जितना इस चीज को आप एकुरेड लेकर जाएगे उतना काम हमारा इजी होएगा यह फिटिंग की जो लेऊट्स वगरा होती है यह सारी इस चार्ड के ओपर होती बड़े अदर कोनेर्स दिये जाते हैं उसके ऊपर कंट्रॉल पॉइंट होते हैं अब बगादा हुआ हुआ होता है जो छोटे लेवल के बिल्डिंग के पटे हैं बिल्डिंग है को प्लाजा एक फड़क्री बजाएरे है उसके ऊपर जो भी लेयुट करनी है आपने यापको जगह पताएगी होगी कि जगह तो लाजमी आपको पताएगी होगी उसके अंदर आपने उसकी डैमिशन से ले लेनी है उसकी ले लेनी है उसको डिवाइड बाई टू कर लेना है और उसके से आपने ड्रैंग के साब से उसकी सेंटर लैंग पहले आपने एक्स लगा करने है प्लाट करने के बाद उसका आपने डेगनल चेक करने है डेगनल चेक करने के बाद जो कालम जो फुटिंग और जो भी चीज इसके अंदर रेक्वार्मेंट आपके ड्राइंस के अंदर है उसकी आपने लियाऊट करनी है लियाऊट करते वक्त आपने डेमेशन को दो- अब भी बन गए अपने तसरी Dimensions उसकी लेते जाएंगे और रखते जाएंगे तो आपके सारे KALUMs जद दसे कालम जा रहे वो आपके वाल्स टू ओल कालम जारे वो सारे आजाएंगा बाकि ड्राइएंग्ज आपके पास पूरी detail के अंदर मुझूद होती है आप उड़र से इनको देख सकते हैं दूसे स्टेडिस और गारा कर सकते हैं complete working space और गारा जो भी यह यह इन चीजों के साफ से आपने उसको करना है तो यह पूरा एक हमार पास फुटिंग का प्लान था without reference without किसी चीज़ के manual layouts के हवाला से कि हम इसकी layout कैसे करें तो यह आपने देखा कि मैंने layout पूरी कर दी यह दर complete तरीके के साथ तो आपने इसी तरीके से सारी layouts करना है मेरे चैनल के अंदर और भी काफ सारी informative videos मुझूद हैं जिनको देखके के आप अपना concept हर चीज़ का clear कर सकते हैं वीडियो को like कर दें अल्ला हाफिस